Hello students, this is Baqir. Welcome to the 19th lecture of Print Culture and the Modern World. इस लेक्चर में हमारा टॉपिक होगा new forms of publication. Last lecture के मदद से हमने देखा कि जो मुस्लिम्स थे उन्होंने प्रिंट कल्चर को कैसे अडॉप्ट किया। हमने देखा कि मुस्लिम कम्युनिटी काफ़ी वरीड थे अपनी कल्चर को लेकर, आइडेंटिटी को लेकर, लेकिन धीरे धीरे चीप हॉली बुक्स वगैरह पब्लिश होना स्टार्ट हुए और उन चीज़ों के ज़रिए उनको ये बताया जाता था कि कौन कौन से कोड ऑफ कंडक्ट उनको डेली लाइफ में फॉलो करने हैं। फिर हमने देखा कि आखिर हिंदूस ने कैसे अडॉप्ट किए। तो नाइन उन एटीन टेन में तुलसीदास ने एक फेमस बुक लिखा जिसका नाम था रामचरितमानस। नावल किशोर प्रेस और लखनऊ में और श्री वेंकटेश्वर प्रेस बॉम्बे में उस समय काफ़ी फेमस हुआ करते थे। और ये जो प्रेस थे, यहाँ से जो बुक्स प्रिंट होते थे वो काफ़ी चीप और पोर्टेबल होते थे, यानी इजीली एक जगह से दूसरे जगह ले जा सकते थे। आज का टॉपिक है com new forms of publication, यानी कौन कौन से न्यू फॉर्म्स या न्यू पब्लिकेशन स्टार्ट हुए। Common people start reading novels. अब जिस तरह से जो पब्लिकेशन की इम्प्रूवमेंट थी वो काफ़ी तेज़ हो रहा था, यानी अब धीरे धीरे प्रिंटिंग टेक्नोलॉजी के वजह से हर जगह पब्लिकेशन बहुत तेज़ी से जो है इंक्रीज हो रहे थे, जिससे जो है आम लोगों ने नॉवेल्स जैसे बुक्स को रीड करना स्टार्ट किए। Short stories, poetry, plays and autobiographies were published. अब धीरे धीरे हर वो चीज़ पब्लिश होना स्टार्ट हुए। अब पहले क्या होते थे, पहले कुछ ही टॉपिक्स थे जिनके ऊपर जो है बुक्स लिखे जाते थे, लेकिन अब धीरे धीरे जब फॉर्म्स ऑफ पब्लिकेशन इंक्रीज होने लगा, जब फॉर्म ऑफ पब्लिकेशन पूरी तरह से इंक्रीज या रैपिड तेज़ी के साथ जो है बढ़ने लगा, तो अब शॉर्ट स्टोरीज, पोइट्री, प्लेस और ऑटोबायोग्राफीज वगैरह भी अब पूरी तरह से पब्लिश होना स्टार्ट हुए थे।
Visual images had a deep impact अब जो है धीरे धीरे उन शॉर्ट स्टोरीज में पोइट्री में साथ ही साथ ऑटोबायोग्राफीज जो कि पब्लिश हो रहे थे, अब इनमें विजुअल इमेजेस भी आने लगे थे। यानी अब जो इमेजेस था वो विजुअल्स थे। यानी अब लोगों को इमेजेस भी दिखाए जाते थे उन शॉर्ट स्टोरीज के साथ प्लेस के साथ बायोग्राफीज के साथ साथ ताकि अंडरस्टैंड की जो आ, समझने की जो क्षमता है वो और भी ज़्यादा तेज़ हो सके। तो विजुअल इमेजेस भी जो है आप धीरे धीरे पूरी तरह से इम्पैक्ट पड़ने लगे थे क्योंकि आप short stories poetry plays autobiographies बहुत सारे चीज़ें आप लिखे जाने लगे थे जिसकी वजह से उनके साथ आप और एक चीज़ सेट हुआ that is visual images. Raja Ravi Varma's visual image were the most famous और कहा जाता है कि इनमें सबसे ज़्यादा जो फेमस थे विजुअल इमेजेस में वो थे राजा रवि वर्मा के विजुअल इमेजेस। जो राजा रवि वर्मा थे he was one of the most famous India की जो एक बहुत बड़ी आर्टिस्ट कहा जाता है और इनकी जो विजुअल इमेजेस थी ये ज़्यादातर वेस्टर्नाइज से काफ़ी जुड़ा हुआ था और राजा रवि वर्मा की जो विजुअल इमेजेस थे ये काफ़ी फेमस माने जाते थे। और राजा रवि वर्मा के बाद हम देखते हैं कि Abanindranath Tagore one of the most famous जो है उस समय की विजुअल इमेजेस जो आर्टिस्ट माने जाते थे। तो अब जो कॉमन पीपल थे उन्होंने भी नावल्स को रीड करना स्टार्ट कर दिए थे। आप short stories, plays, poetry, autobiographies, अब ये सारे चीज़ें जो है पब्लिश होने लगे थे। विजुअल इमेजेस भी अब पूरी तरह से इन चीज़ों के साथ ऐड होने लगा था और विजुअल इमेजेस में सबसे बड़ा और सबसे बड़ा नाम और सबसे ज़्यादा फेमस थे that was Raja Ravi Varma की इमेजेस काफ़ी डीप इम्पैक्ट और काफ़ी फेमस माना जाता था। सो uh, स्टूडेंट्स मैं आज का जो लेक्चर है यही पे स्टॉप कर रहा हूँ। अगर आपको कोई भी क्वेरीज चाहिए, अगर आपको कुछ जानना है तो आप कोई किसी भी प्लेटफॉर्म के साथ आ, जो है कनेक्ट होकर मुझसे पूछ सकते हैं और अपनी क्वेरीज बता सकते हैं। इसके अलावा प्रिपरेशन के समय आपको कोई भी डाउट रहता है, कोई भी प्रॉब्लम रहता है तो प्लीज़ आप बिना बेझिझक आप मुझसे कनेक्ट होकर किसी भी प्लेटफॉर्म के साथ कनेक्ट होकर मुझसे जोड़कर अपनी क्वेरीज बता सकते हैं। Thank you so much students, bye bye, have a good day.